School intervention strategies to control bullying. Whole school approach की बात हम कर चुके हैं और ये कह चुके हैं कि whole school approach is required in order to contain and prevent bullying. इसमें जो है जब स्कूल इंटरवेंशन की बात आती है तो इसमें दो चीज़ें बहुत अहम हैं। पहली बात जो अहम है वो ये है कि एस्टेब्लिशमेंट ऑफ नॉर्म्स, जो नॉर्म्स हैं, बिहेवियरल नॉर्म्स हैं, ये बहुत ज़रूरी हैं। स्टूडेंट्स को ये बताना बेहद ज़रूरी है कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है। रूल्स एंड रेगुलेशंस को एस्टेब्लिश करना बहुत ज़रूरी है और इस बारे में आगाही देना बहुत ज़रूरी है कि बुलिंग जो है वो किसी भी शक्ल में टॉलरेट नहीं की जाएगी। तो बिहेवियरल नॉर्म्स जो हैं इनका बताना बहुत ज़रूरी है। That is an intervention strategy. ये ऐसे नॉर्म्स बता दिए जाएं, ऐसी वैल्यूज़ बता दी जाएं स्टूडेंट्स को जिनके होने से जो बुलिंग इंसिडेंट्स हैं उनमें खातिर ख्वाह कमी हो। जब तक हम बिहेवियरल नॉर्म्स नहीं बताएंगे, रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात नहीं करेंगे, तो बुलिंग जो है वहाँ पर कंट्रोल नहीं हो सकती। ये चीज़ बेहद अहम है कि हम जो है वो एज अ प्रिवेंशन स्ट्रेटजी जो एकेडमिक ईयर है उसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस को हम रेगुलरली जो है वो स्टूडेंट्स को बताते रहें, ताकि स्टूडेंट्स जो हैं वो इस चीज़ को जान लें कि कुछ ऐसे बिहेवियर्स हैं जो स्कूल्स में कतई तौर पर टॉलरेट नहीं किए जाएंगे। इसके अलावा जो अमल बहुत अहम है वो मॉडलिंग ऑफ रिस्पेक्टफुल बिहेवियर है। जब टीचर्स जो हैं या एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ जो है वो खुद ही जो है वो ऐसा रवैया सामने नहीं लेकर आएंगे जो कि बेहतर हो, मुस्बत हो, तो स्टूडेंट्स जो हैं वो अच्छे रवैये कहाँ से सीखेंगे। तो जब हम बुलिंग प्रिवेंशन की बात करते हैं, बुलिंग प्रिवेंशन स्ट्रेटजी की बात करते हैं, तो ये चीज़ सामने रखना बहुत ज़रूरी है कि जो एडल्ट्स हैं, जो कि तालिब इल्म के इर्द गिर्द जो एडल्ट्स मूव कर रहे हैं, उनका अपना रवैया जो है वो अच्छा हो, उनमें प्रो सोशल स्किल्स हों, वो एम्पैथेटिक हों, they should be kind and respectful towards students so that better behaviors can be shown, can be manifested and bullying incidents can be reduced. ये बताना स्टूडेंट्स को बहुत ज़रूरी है। Role modelling of appropriate behaviours जो हैं ये बेहद ज़रूरी हैं। इसके अलावा रिटन बुलिंग प्रिवेंशन पॉलिसीज होनी चाहिए, एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए जिसमें जो है बुलिंग क्या है, बुलिंग क्यों नहीं होनी चाहिए, इन तमाम चीज़ों के बारे में स्टूडेंट्स को आगाही देना बहुत ज़रूरी है। This policy document is very very important. जहाँ तक पॉलिसी का ताल्लुक है तो ये पॉलिसीज़ जो हैं अगेन ये आपके एकेडमिक ईयर के शुरू में बना दी जाती हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स को कम्युनिकेट कर दी जाती हैं और फिर ये पॉलिसीज़ जो जिनसे रूल्स एंड रेगुलेशंस निकलते हैं ये लाजिम हो जाती हैं। तो जहाँ पर डॉक्यूमेंटेड पॉलिसीज़ नहीं होंगी, रिटन पॉलिसीज़ अगर होंगी ही नहीं, तो ना पेरेंट्स उसको पढ़ सकते हैं ना दीगर स्टेक होल्डर्स पढ़ सकते हैं, तो फिर वहाँ पर कन्फ्यूजन होती है।
स्टूडेंट्स के लिए जो है उनका पढ़ना बहुत ज़रूरी है ताकि एलिमेंट ऑफ सीरियसनेस आए। जब बात आप ज़बानी करते हैं तो वो बाज़ औक़ात बात को सीरियसली नहीं लिया जाता, तो रिटन डॉक्यूमेंटेशन जो है ये बेहद ज़रूरी है। इसके साथ साथ ये बताना बहुत ज़रूरी है कि जब पॉलिसी बना दी जाए, जब पॉलिसी का इदराक हो, तो उसमें बुलिंग की प्रॉपर डेफिनेशन दे दी जाए कि बुलिंग है क्या। कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। जहां पर कंफ्यूजन होगी वहां पर आप स्टूडेंट्स को ये मौका दे रहे हैं कि वो जो नेगेटिव बिहेवियर्स हैं, जो मनफी रवैये जो हैं, उनको फिर लेकर क्लासरूम में या स्कूल में आ जाएं। तो सबसे पहले जैसे हमने स्टैंडर्डाइजेशन की बात की थी, हमने ये कहा था कि जो भी चीज़ आप लेकर आएँ वो वेल टेस्टेड हो, स्टैंडर्डाइज्ड हो, करिकुलम का पार्ट हो, तो ये चीज़ें जो हैं ये बहुत ज़रूरी हैं। स्टूडेंट्स को ये वार्निंग देनी बहुत ज़रूरी है, bullying is not tolerated in the school. ये वाज़ेह तौर के ऊपर बताना बेहद ज़रूरी है। अगर ये नहीं बताया जाएगा तो बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो नॉन सीरियस लेते हैं रवैयों को। उनके लिए ये बहुत अहम है कि हम सही तौर पर कैटेगोरिकली बता दें कि बुलिंग इज़ नॉट टॉलरेटेड। इसके अलावा कॉन्फिडेंशियल रिपोर्टिंग बहुत ज़रूरी है कि वो बच्चे जो वाज़ेह तौर पर बयान नहीं कर सकते कि हम बुली हो रहे हैं, वो कॉन्फिडेंशियल तरीके के साथ रिपोर्ट कर दें कि बुलिंग इंसिडेंट्स क्लासरूम में या स्कूल में हो रहे हैं। अगर वो वाज़ेह तौर पर खुद जाकर नहीं कह सकते तो एक कॉन्फिडेंशियल तरीके, खुफिया तरीके के साथ वो बता सकते हैं। तो these are some prevention strategies that must be utilized in schools to prevent bullying incidents.